So hello everyone, once again welcome back to my channel. फिर से ppr timelines देखेंगे, सीरियल वाइज चलेंगे, पहले 2020 की देखेंगे फिर 2021 की देखेंगे। तो पहली टाइमलाइन आप स्क्रीन पर देख सकते हो, 17 जून को 2020 में फाइल लॉन्च हुई। 18 जून को आया था बायोमेट्रिक कलेक्शन लेटर, फिर एक साल के बाद 2 जून को आया रिक्वेस्ट लेटर एंड कल 12 अगस्त को इनको सेम डे आया BBL and same day आई है ppr। एंड एक डाउट मैं यहाँ पर क्लियर करना चाहता हूँ, कुछ लोगों को अभी भी लगता है कि कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर एंड BBL अलग-अलग चीज़ें हैं, पर ऐसा नहीं है। कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर को ही BBL बोलते हैं, बायोमेट्रिक वैलिडेशन लेटर। एंड जो ppr आने के बाद एक और कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर आता है उसको बोलते हैं पोर्ट ऑफ एंट्री लेटर, ठीक है ना। उस वो होता है कि आपका वीज़ा अप्रूव्ड हो चुका है, आपकी स्टैंपिंग हो चुकी है। तो आई होप अब आपको कोई डाउट नहीं रहेगा इससे रिलेटेड। जे वाली टाइमलाइन 11 अगस्त की थी, आप देख सकते हो 12 जून 2020 में फाइल लॉन्च हुई थी। 13 जून को आया था biometric collection letter, other twenty first of सितंबर को। उसके बाद रिक्वेस्ट लेटर आया 2 जून को, फिर कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर एंड ppr आई थी इनको इलेवेंथ ऑफ अगस्त 2021। इसमें आप देख सकते हो 8 जून 2020 को फाइल लॉन्च हुई थी, फिर 9 जून को आया था बायोमेट्रिक कलेक्शन लेटर, 15 सितंबर को अदर, उसके बाद सेकेंड जून को रिक्वेस्ट लेटर, फिर इलेवेंथ ऑफ अगस्त को आया कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर एंड कल इनको ट्वेल्थ अगस्त को फिर से कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर, तो इनको रिफ्यूज़ल आया है एक साल के बाद। 4 जुलाई 2020 को फाइल लॉन्च करी, 5 जुलाई को बायोमेट्रिक कलेक्शन लेटर, फिर 20 अगस्त को अदर, उसके बाद 2 जून को रिक्वेस्ट लेटर 2021, फिर 12 अगस्त को इनको कल आया कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर एंड कल ही 12 अगस्त को इनको आई है ओरिजिनल passport request. जे वाली फाइल भी सेम ही है ऑलमोस्ट, बस इसमें अदर की डेट अलग है। आप देख सकते हो 4 जुलाई 2020 को लॉन्च हुई थी ये वाली फाइल भी, 5 जुलाई को बायोमेट्रिक कलेक्शन लेटर। इसका अदर आया था ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त को, जो पिछली दिखाई थी उसका था 20 अगस्त को, तो एक दिन का फ़र्क है। फिर 2 जून को रिक्वेस्ट लेटर एंड 12 अगस्त को कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर एंड एक और कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर, तो इनको आया रिफ्यूज़ल, पिछली वाली में आई थी ppr। इसमें आप देख सकते हो 3 जुलाई 2020 को फाइल लॉन्च की थी, फिर 5 जुलाई को आया था बायोमेट्रिक कलेक्शन लेटर, फिर 19 अगस्त को 2020 में अदर, उसके बाद 2 जून को आया रिक्वेस्ट लेटर, फिर 12 अगस्त को कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर एंड 12 अगस्त को ppr। ऊपर आप देख सकते हो इनका सितंबर टू ऑन सितंबर से ऑनलाइन क्लासेस ले रहे थे, network and internet security, non S D S की इनकी फ़ाइल थी। ओरिजिनल इनटेक मई 2020, फर्स्ट मेडिकल हुआ 4 फेब को 2020 में, फाइल लॉन्च करी 16 जून को, मेडिकल अपडेट हुआ 30 जुलाई 2020, AIP आया था 14 अगस्त को, ऑनलाइन क्लासेस लगा रहे थे सितंबर से, Canada college Montreal business administration course था, sds कैटेगरी की फ़ाइल है। सेकंड मेडिकल हुआ 15 फेब को 2021 विदाउट रिक्वेस्ट एंड अपडेट हुआ 6 मई को। डॉक्यूमेंट रिक्वेस्ट आई 2 जून को, सबमिट किए ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को, रिव्यू स्टार्ट हुआ सेम डे पर एंड ppr आई है इनको 13 अगस्त को आज।
अब देख लेते हैं 2021 की फ़ाइल। आप देख सकते हो सिक्स जुलाई को फ़ाइल लॉन्च करी, सेवन जुलाई को बायोमेट्रिक कलेक्शन लेटर, फिर 12 अगस्त को कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर एंड 12 अगस्त को इनको आई है ppr। इसमें आप देख सकते हो सिर्फ 12 दिन में ppr आई है। एक अगस्त को फाइल लॉन्च करी, दो अगस्त को बायोमेट्रिक कलेक्शन लेटर, फिर 10 दिन के बाद इनको सेम डे कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर आ गया एंड सेम डे ही 12 अगस्त को ppr आ गई। तो जैसा कि मैं पिछले कुछ दिनों से देख पा रहा हूँ कि जो फ्रेश फाइल्स हैं जुलाई अगस्त की, उनको ppr से ज़्यादा आ रही हैं as compare to other files. 6 अगस्त को फाइल लॉन्च करी, 7 अगस्त को बायोमेट्रिक कलेक्शन लेटर, फिर 12 अगस्त को कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर एंड 12 अगस्त को ही passport request. तो पिछली वाली में तो फिर भी 12 दिन बाद ppr आई थी, इसमें तो आप देख सकते हो 6 दिन में ppr आ गई है। तो आप देख लो कि अगस्त की ppr कितनी ज़्यादा फास्ट आ रही है। This one is a reapplied file. आप देख सकते हो 4 अगस्त 2021 को फाइल रीअप्लाई की, फिर 8 दिन के बाद इनको 12 अगस्त को कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर एंड 12 अगस्त को ओरिजिनल passport request. इसमें आप देख सकते हो 30 जुलाई को फाइल लॉन्च करी 2021, फिर 31 जुलाई को बायोमेट्रिक कलेक्शन लेटर, फिर उसके बाद 12 अगस्त को सेम डे इनको आया correspondence letter BBL and same day इनको आई है ppr। सो या दैट्स इट, अभी के लिए इतना ही। वीडियो का सेकंड पार्ट आएगा शाम तक, उसमें कुछ और टाइमलाइंस होगी, उसको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तब तक के लिए good bye and take care and thanks for watching.